रूस के यूक्रेन पर हमले लगातार जारी हैं। यूक्रेन की मदद के लिए कई देशों के युवक यूक्रेनी सेना में शामिल हो रहे हैं। इस बीच भारत के तमिलनाडु का एक युवक रूस के खिलाफ जंग के मैदान में उतरा है। India Today के Pramod Madhav की एक रिपोर्ट के मुताबिक इस युवक ने यूक्रेन की सेना को ज्वाइन कर लिया है। खास बात यह है कि इस भारतीय युवक ने Indian Army में शामिल होने के लिए कई बार प्रयास किए और आर्मी के कई एंट्रेंस टेस्ट भी दिए, लेकिन उसका सिलेक्शन नहीं हो पाया। India Today के मुताबिक 21 वर्षीय इस युवक का नाम सैनिकेश रविचंद्रन है। सैनिकेश तमिलनाडु के कोयंबटूर के रहने वाले हैं। जब भारतीय अधिकारियों को ये पता चला कि सैनिकेश ने रूस के खिलाफ युद्ध लड़ने के लिए यूक्रेन की सेना ज्वाइन कर ली है, तो उन्होंने सैनिकेश के माता-पिता से पूछताछ की। इस पूछताछ में पता चला कि सैनिकेश रविचंद्रन पहले भारतीय सेना में शामिल होने के लिए परीक्षा दे चुके हैं, लेकिन असफल रहे। इसके अलावा उन्होंने चेन्नई में अमेरिकी वाणिज्य दूतावास से भी यह जानने के लिए संपर्क किया क्या वह अमेरिकी सेना में शामिल हो सकते हैं। वहां से भी उन्हें निराशा ही हाथ लगी। भारतीय और अमेरिकी सेना में शामिल न हो पाने के बाद सैनिकेश रविचंद्रन ने 2018 में यूक्रेन के खार्किव में नेशनल एरोस्पेस यूनिवर्सिटी में दाखिला लिया। उनके माता-पिता के मुताबिक जुलाई 2022 में रविचंद्रन का कोर्स पूरा होने वाला था। परिवार वालों ने यह भी बताया कि रूस के यूक्रेन पर हमले के कारण उनका रविचंद्रन से संपर्क टूट गया था, जिसके बाद उन्होंने भारतीय दूतावास से मदद मांगी, जिसके बाद उनकी रविचंद्रन से बात हुई। परिजनों के मुताबिक इस बातचीत के दौरान ही सैनिकेश रविचंद्रन ने उन्हें यूक्रेनी सेना में शामिल होने की जानकारी दी। यूक्रेन की media agency the Kyiv Independent के मुताबिक यूक्रेन की सेना में कई देशों से आए युवक शामिल हो रहे हैं। इन युवकों के लिए यूक्रेनी सेना ने एक नई अंतर्राष्ट्रीय यूनिट बनाई है, जिसका नाम International Legion है। यूक्रेन की सेना के अधिकारियों ने बताया कि उनकी इस यूनिट में America, UK, Sweden, Lithuania, Mexico और भारत के कुछ युवक शामिल हुए हैं। आपको बता दें, रूस के हमले के बाद यूक्रेन के राष्ट्रपति वोलोडिमिर ज़ेलेंस्की ने विदेशी सैनिकों और नागरिकों की एक अंतर्राष्ट्रीय यूनिट के गठन की घोषणा की थी। उन्होंने यह फैसला अन्य देशों के नागरिकों के युद्ध में उतरने की इच्छा को देखते हुए लिया था। यूक्रेन की तरफ से लड़ने के लिए बड़ी तादाद में अन्य देशों के नागरिक सामने आ रहे हैं। अभी तक कई रिटायर्ड अमेरिकी और ब्रिटिश फौजी यूक्रेन पहुंच चुके हैं। पिछले हफ्ते करीब 3000 अमेरिकियों ने ज़ेलेंस्की द्वारा गठित की गई अंतर्राष्ट्रीय फौज में शामिल होने के लिए आवेदन किया था। आपके लिए खबर लिखी है हमारे साथी आयुष ने। मेरा नाम है दिव्यांशी। देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।